नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ Roshan one double four one recipes में आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं कच्चे केले का नमकीन, जो बहुत ही कम समय में और बहुत ही कम चीज़ों से बन जाता है। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। यहाँ पे हमने छः केले लिए हैं। यहाँ पे कच्चे केले लेने हैं। सबसे पहले छील के निकाल लेंगे। केले हमें पूरी तरह से कच्चे लेने हैं। ऊपर से और नीचे से बीज निकाल लेंगे और इस तरह से हमें केले को छील लेंगे। कच्चे केले हैं तो एक चाकू की मदद से ही छिलेगा, हाथों से नहीं छिलेगा। केले को छीन लिया है, केले का कलर चेंज होने लग गया है। तो यहाँ पे हम इस तरह से नींबू का रस लगा देंगे, जिससे हमारे केले का कलर वैसे का वैसा ही रहे। इस तरह से पूरा लगा देंगे। हमने केले को छील के नींबू लगा के रख दिया है। दो से तीन मिनट तक एक तरफ रख देंगे और दूसरी तरफ हमने तेल गरम करने के लिए रख दिया है। और यहाँ पे हम सबसे पहले जो नमकीन में मसाला आता है वो रेडी करेंगे। तो यहाँ पे हम एक बाउल में एक चम्मच सूखी लाल मिर्च लेंगे। टेस्ट के हिसाब से मसाला कम ज़्यादा कर सकते हो। आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच जितना आमचूर पाउडर और टेस्ट के हिसाब से नमक ऐड करेंगे। यहाँ पे हम सिंधो नमक ऐड करेंगे। आप फरारी खाते हो तो सिर्फ सिंधो नमक ऐड करके यूज़ कर सकते हो। और सारे मसाले को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमारा नमकीन का मसाला बनके रेडी हो गया है। दूसरी साइड हमारा तेल भी गर्म हो गया है। हमें यहाँ पे केले को छील के लच्छे बनाने वाले हैं, तो लच्छे सीधे तेल में ही गिराएंगे। आप देख सकते हो कितनी अच्छी तरह से लच्छे गिर रहे हैं। इस तरह से पैन में जितने लच्छे आए उतना हम छीन लेंगे। और गैस की फ्लेम हमें यहाँ पे स्लो रखनी है। पैन में जितने आए उतने रख दिए हैं। अब हम लच्छे को क्रिस्पी बनाएंगे, तो हम गैस की फ्लेम मीडियम करके इसको अच्छे से क्रिस्पी बने तक फ्राई करेंगे। आप देख सकते हो हल्के से कुरकुरे बनने लग गए हैं, कलर चेंज होने लग गया है और आप देख सकते हो क्रिस्पी भी बन गया है। अब हम तेल से निकाल लेंगे।
हमारा चूरा बनके रेडी हो गया है। अब हम इसको एक तरफ रख देंगे और दूसरी तरफ गैस की फ्लेम स्लो रख के मूंगफली के दाने को इस तरह से छन्नी में ही लेके दो मिनट तक फ्राई करेंगे। इस तरह से फ्राई करके यूज़ करने में थोड़ा टेस्ट अच्छा लगता है और क्रंची भी लगता है। मूंगफली के दाने फ्राई हो गए हैं, आप देख सकते हो कलर भी चेंज हो गया है। अब हम दाने को प्लेट में निकाल लेंगे। गैस की फ्लेम बंद करके तेल अभी गर्म है। अब हम इसमें ग्रीन लीव्स ऐड करके हल्का सा फ्राई कर लेंगे और ग्रीन लीव्स को प्लेट में निकाल लेंगे। अब हम बड़े बर्तन में नमकीन का चूरा लेंगे। चूरा गरम है तो फटाफट से ऊपर से मसाला ऐड करेंगे जो पहले से हमने रेडी किया था, अच्छे से ऐड कर लेंगे। मसाला आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो। इस तरह से मिक्स कर लेंगे।
मसाले।
मसाले अच्छे से मिक्स हो गया है, उसका जो कलर है वो भी चेंज हो गया है। अब हम मूंगफली के दाने को ऐड करेंगे। साथ में हम कड़ी लीव्स जो फ्राई किया था उसको भी ऐड कर लेंगे और किशमिश ऐड करेंगे। अगर आप फ्राई करके करना चाहो तो आप फ्राई करके भी ऐड कर सकते हो, या फिर नहीं पसंद हो तो स्किप भी कर सकते हो। अच्छे से मिला लेंगे। इस तरह से उछाल के ही मिक्स करना होगा, हाथों या फिर चम्मच से टूट सकता है, तो इस तरह से हल्के से मिक्स करना है। मिक्स हो गया है। ऊपर से हम एक चम्मच जितनी पीसी हुई चीनी ऐड करेंगे। मिक्स कर लेंगे हल्के से हाथों से। हमारा नमकीन बनके रेडी हो गया है। आप भी हमारी रेसिपी देख के घर पर ही बनाइए और रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक और कमेंट ज़रूर करें।